पारशिवनी से तीन किलोमीटर दूरी पर पेच नदी के मध्य में महाशिवरात्रि यात्रा के पर्व पर लाखों भक्त दर्शन करने आते हैं, जिसके मद्देनजर तहसीलदार, पुलिस निरीक्षक, मुख्य अधिकारी ने संयुक्त दौरा कर घोघरा महादेव यात्रा स्थल का गुरुवार की दोपहर जायजा लिया।
पेच नदी के बीचों बीच महाकाय पत्थरों शीश पर विराजमान महादेव शिव जी की स्थापना की गई, जहां हर साल लाखों की संख्या में श्रद्धालु महाशिवरात्रि यात्रा के पर्व पर मध्य प्रदेश, छत्तीसगढ़, महाराष्ट्र के दूर दराज से भक्त परिवार के साथ दर्शन के लिए यहाँ आते हैं। इसी के मद्देनजर यात्रा सुलभ हो, आने वाले श्रद्धालुओं को किसी प्रकार की असुविधा न हो, इसलिए स्थानिक प्रशासन की ओर से यात्रा स्थल पर बड़े पैमाने पर प्रशासन की ओर से सुविधाओं पर ध्यान दिया जा रहा है। खुद तहसीलदार प्रशांत सागड़े, थानेदार राहुल सोनवने, मुख्य अधिकारी अर्चना बंजारी रोजाना यात्रा स्थल का मुआयना कर जायजा ले रहे हैं। श्रद्धालुओं को यात्रा स्थल पर किसी प्रकार की असुविधा न हो, इस पर विशेष ध्यान दिया जा रहा है। यात्रा स्थल पर हजारों छोटी बड़ी दुकानें लगाई गई हैं, जिसमें पेयजल से लेकर खान पान, खिलौने, झुनका भाकर, मीठे बेर, कच्चा चिवड़ा, अनेकों स्वादिष्ट व्यंजन की दुकानें सजी हैं। इस यात्रा में आने वालों पर पुलिस प्रशासन की चौकन्ना नजर रहने वाली है। किसी भी अप्रिय घटना से निपटने के लिए पुलिस प्रशासन के अधिकारी पहले से ही चौकन्ना नजर आ रहे हैं। वहीं यात्रा में उपद्रव करने वाले उपद्रवियों पर पुलिस के आला अधिकारियों की ओर से पुलिस कर्मचारियों को सख्त कार्रवाई के निर्देश दिए गए हैं। वाहनों की पार्किंग के लिए जगह जगह वाहन स्थल बनाते गए हैं। दो दिवसीय यात्रा के लिए प्रशासन की ओर से श्रद्धालुओं के लिए प्रसाधन गृह बनाया गया है। शुद्ध जल की व्यवस्था की गई है। वहीं जरूरी चिकित्सा यात्रा स्थल पर आगजनी होने पर अग्निशमन दल को यात्रा स्थल पर तैनात किया गया है। तहसीलदार प्रशांत सांगड़े ने यात्रा में लाखों लोगों के आने का अंदेशा जताया। इसी के मद्देनजर सभी विभागों के कर्मचारियों को कार्यरत रहने के निर्देश दिए गए हैं। पुलिस प्रशासन भी यात्रा स्थल पर नजर बनाए हैं। यात्रा के दरमियान सामाजिक कार्यकर्ता, समाज सेवक भी प्रशासन को सहयोग करें, इस तरह का आह्वान तहसीलदार प्रशांत सागड़े की ओर से किया गया। भूतपूर्व सरपंच प्रेम भोड़ेकर, बीसीएन संवाददाता रुपेश खंडारे मौजूद थे। थानेदार राहुल सोनवने ने आने वाले श्रद्धालुओं से आह्वान करते हुए कहा कि पेच नदी के बीचों बीच पत्थरों के शीर्ष पर विराजमान शंकर जी की स्थापना की गई है, जिसके दर्शन के लिए श्रद्धालुओं की भारी भीड़ होने का अनुमान है। इसलिए दर्शन करते समय किसी प्रकार भगदड़ न करें, नदी स्थल पर गहरे पानी में न जाएं, हुल्लड़बाजी न करें, वाहनों को पार्किंग स्थल पर ही पार करें, सुचारू रूप से आवागमन हो, इसलिए पुलिस विभाग को सहयोग करें, इस तरह का आह्वान किया गया है। पारशिवनी से INBCN NEWS के लिए रुपेश खंडारे की रिपोर्ट।